विद्यार्थियों, स्वागत है PARAVET के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। स्टूडेंट्स, कल AVFO छत्तीसगढ़ का एग्जाम हुआ और लगभग सभी प्रश्न PARAVET की ऑनलाइन क्लासेज में, लाइव क्लासेज से, रिकॉर्डेड क्लासेज से, नोट्स से और बुक से मिले। कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिन्हें छोड़ना भी पड़ता है, लेकिन हम ये मानते हैं कि टॉप सिलेक्शन, टॉप रैंक लायक कंटेंट हमने विद इन एक से दो महीने में हमने प्रोवाइड करवा दिया था। और काफ़ी सारे क्वेश्चंस जो यूट्यूब पर डली हुई है वीडियोज है, पिछले आठ दस दिन से रेगुलर लाइव क्लासेज हो रही है, उन लाइव क्लासेज की वीडियो अवेलेबल है, उनमें आप देख सकते हैं फोर्टी फिफ्टी परसेंट जो पेपर है इन क्लासों के अंदर से आया है। तो आइए शुरुआत करते हैं छत्तीसगढ़ AVFO के 2023 के पेपर का सॉल्यूशन। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से क्या जानवर की हड्डी का उप उत्पाद है? Which of these are bone by products of animal. देखिए इनमें से हमको बोन का बाई बाई प्रोडक्ट चुनना है। तो जिलेटिन आपने सुना होगा, जिलेटिन जो है ये बोन से, सींग से, इनसे मिलता है। स्लॉटर हाउस के बाद जो हड्डियां, सींग और पशु के उनको बॉईल किया जाता है, उनमें से जिलेटिन निकाला जाता है और जिलेटिन का फार्मा इंडस्ट्री में उपयोग किया जाता है। कहाँ पर? कैप्सूल्स की कवरिंग बनाने में। और कैप्सूल्स दो तरह की होती है, हार्ड जिलेटिन और सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल्स। तो वहाँ पर इसका उपयोग किया जाता है जिलेटिन। और जिलेटिन का उपयोग इमल्सीफायर के रूप में भी किया जाता है, पायसी कारक के रूप में भी किया जाता है, इमल्सन बनाने में भी। ग्लू, ग्लू आपको पता है जो गोंद है, बोन्स को बॉईल करके उनमें से ग्लू निकाला जाता है। बोन मील आपको पता है, बोन मील ये पशुओं को खाने के हिसाब से बनाया जाता है, ये कैल्शियम का अच्छा स्रोत होता है। तो ये बाई प्रोडक्ट ये सभी हो गए, तो आंसर जो आ जाएगा all mean gelatin, glue and bone meal all are by products of animal bone, जानवर की हड्डी का उप उत्पाद होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा बाह्य परजीवियों को के लिए पशुओं में प्रयोग किया जाता है? मीन्स एक्टोपैरासाइटिसाइडल पूछा है, एक्टोपैरासाइटिसाइडल मीन्स बाह्य परजीवियों को।
बाह्य परजीवियों को मारने के लिए। अब ऑप्शन में है एंड्रोसिन। तो देखिए एंड्रोसिन आपको पता है क्या है, एंड्रोफ्लोक्सासिन जो एंटीबायोटिक है उसका एक ब्रांड है, फेमस ब्रांड है, इसलिए दे दिया एंड्रोसिन। तो एंड्रोफ्लोक्सासिन का एक, तो ये एंटीबायोटिक है, तो एंटीबायोटिक से एक्टोपैरासाइट थोड़ी मरेंगे। अगला है साइपरमेथ्रिन, बिल्कुल साइपरमेथ्रिन से बाह्य परजीवी मरते हैं, तो आंसर हो गया साइपरमेथ्रिन। बाकी आपको पता है पैरासीटामोल जो होता है पीसीएम, वो एंटीपायरेटिक होता है, और नॉर्मल सेलाइन है वो आपको पता ही है ये क्या होता है, 0.9% W by V solution of sodium chloride, इसको बोलते हैं हम नॉर्मल सेलाइन। तो ये, अ, साल्ट्स की और पानी की डिहाइड्रेशन की कंडीशन में और लॉस ऑफ साल्ट्स की कंडीशन में ये एनएस दिया जाता है आईवी रूप से। पैरासीटामोल एंटीबायोटिक हो गया, यहाँ पर एक्टोपैरासाइट को मारने के लिए साइपरमेथ्रिन है। आपको पता होगा साइपरमेथ्रिन पायरीथ्रोइड श्रेणी का एक कीटनाशक है। पायरीथ्रोइड, पायरीथ्रोइड जो ग्रुप के कीटनाशक है उनमें होते हैं साइपरमेथ्रिन, डेल्टामेथ्रिन, फ्लूमेथ्रिन, एलिथ्रिन। एलिथ्रिन जो ऑल आउट होता है उसमें एलिथ्रिन आता है। तो ये सारे थ्रिन वाले जो हैं, आ, ये सभी क्या है, एक्टोपैरासाइटिसाइडल, बाह्य परजीवी नाशी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुपारोक्योन दवा किस बीमारी में उपयोग में ली जाती है? क्वेश्चन बहुत सिंपल है, अभी हाल ही में हमारे द्वारा सॉल्व कराया गया है लाइव क्लासेस में। तो बुपारोक्योन जो औषधि होती है आपको पता है थिलेरियोसिस बीमारी में काम में आती है। थिलेरियोसिस में इसकी डोज रेट भी हमने बताई थी, two point five M G, point five M G per K G body weight. Theileria जो डिजीज है ये, अ, टिक्स के काटने से थैलेरिया पारवा, थैलेरिया एनुलेटा इन प्रोटोजोआ के ब्लड में पहुंचने से होती है। इंपॉर्टेंट काफ़ी सारी चीज़ें हैं थैलेरियोसिस के बारे में, जैसे पंच आउट अल्सर है, कॉच ब्लू बॉडीज है और बुपारवाक्योन है, तो ईस्ट कोस्ट फीवर भी कहते हैं, क्रॉस ब्रीड कैटल में ज़्यादा होती है, कम आयु के बछड़ों में ये, और प्री स्कैपुलर लिम्फ नोड इसमें सूज जाते हैं। तो इसमें आंसर हो गया थैलेरियोसिस। बाकी आपको पता है ट्रिप्नोसोमाइसिस, अ, इसकी क्रोनिक स्टेज सर जो है ऊंट में सर्रा पैदा करती है और सर्रा कहते हैं उसको। बाकी गाय, भैंस और घोड़े में भी सर्रा पाया जाता है। बेबेसियोसिस आपको पता है ये भी प्रोटोजोन डिजीज है, ये भी प्रोटोजोन डिजीज है और ये भी प्रोटोजोन, तीनों ही प्रोटोजोन डिजीज है। लेकिन बुपारवाक्योन का उपयोग कहाँ पर किया जाता है? थैलेरियोसिस में।
नेक्स्ट क्वेश्चन होगा अपना, सुअर के घर को क्या कहते हैं? बड़ा सिंपल क्वेश्चन है। House of pig known as, house of pig को क्या कहते हैं हम? स्टाई कहते हैं। तो इंग्लिश में ऐसे लिखा हुआ है तो आप इसको इंग्लिश से पहचान सकते हो। कैनल है और पेन है और ऑप्शन दिया हुआ है बार्न। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा स्टाई। सुअर का घर क्या कहलाता है? स्टाई कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रॉस ब्रीड कैटल में सिम्टम्स दिए हुए हैं, तेज बुखार, पिछले पैरों में लंगड़ापन, यहीं से आप समझ जाएंगे, और भूख नहीं लगना, पुट्ठे को छूने पर चुर-चुर की आवाज़। सबसे इंपॉर्टेंट जो करेक्टरिस्टिक है, सिम्टम है, वो है चुर-चुर की आवाज़। को कहेंगे हम क्रिपिटेटिंग साउंड। क्रिपिटेटिंग साउंड मतलब कोई बीमारी है, कोई डिजीज है, उसके सिम्टम्स दिए हुए हैं और उसमें ये क्रिपिटेटिंग साउंड भी दिया हुआ है। आपको पता है क्रिपिटेटिंग साउंड या चुर-चुर की आवाज़ के कारण जो बीक्यू रोग है, आंसर आपके सामने ही है, बीक्यू को चुरचुरैया भी बोलते हैं, चुर चुरैया भी बोलते हैं। बीक्यू को लंगड़ा बुखार भी कहते हैं, क्वार्टर इल भी कहते हैं, या ब्लैक लेग भी कहते हैं, और जहरबाद भी कहते हैं। काफ़ी सारे नाम हैं ब्लैक क्वार्टर के। तो ब्लैक क्वार्टर कौन से जानवर में होता है? यंग जानवरों में, यंग एनिमल्स में, जो कि हैवी मसल्स जिसमें होती हैं, उनमें ये रोग होता है। ये सॉइल बोर्न डिजीज है। आपको पता है क्लोस्ट्रीडियम जो बैक्टीरिया है वो एनारोबिक होता है, सॉइल में ज़्यादा पाया जाता है, और ये बैक्टीरिया इंटेस्टाइन से कहाँ पर पहुंच जाता है? हैवी मसल्स। मसल्स में चूंकि आपको पता है एनारोबिक कंडीशंस हो जाती हैं, एनारोबिक कंडीशंस में ये ये बैक्टीरिया ग्रो करता है और वहाँ पर एच टू एस गैस बनाता है, उस टिश्यू में गैस गैंग्रीन पैदा करता है, नेक्रो नेक्रोटाइज करता है उस टिश्यू को, और वहाँ से मवाद और ये भर जाती है, जिससे उसमें क्रिपिटेटिंग साउंड आती है, पेन होता है बहुत ज़्यादा। कभी-कभी एक्यूट परिस्थितियों में बीक्यू रोग में डेथ भी हो जाती है। जब इतना ज़्यादा पेन होएगा तो भूख तो कम लगेगी, लंगड़ापन भी आएगा। मेनली अग्रपाद में और पश्चपाद में जो मसल्स है, हैवी मसल्स, शोल्डर रीजन में और बैक रीजन में, वहाँ पर ये होता है। पिछले पैर में जांघ के ऊपर हैवी मसल के अंदर ये रोग होता है, तो इसको बोलते हैं हम बीक्यू। तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, ब्लैक क्वार्टर बोलते हैं। इसमें ड्रग ऑफ चॉइस पेनिसिलिन होती है और इसका वैक्सीन भी लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है डिग्रेडेड कैटल्स। डिग्रेडेड कैटल्स मतलब कम, जो काम के नहीं है या फिर <clears throat> घटिया नस्ल के हों या फिर और किसी समस्या से ग्रसित हों।
तो देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन दिए हुए हैं के अकॉर्डिंग की समस्या को हल करने के लिए कौन सी योजना शुरू की थी? तो इसमें जो दिए गए ऑप्शन है ये है गौसदन आएगा। क्यों आएगा गौसदन? गौसदन की परिभाषा है इसमें घायल और विकलांग जो गाय हैं, विकलांग गाय हैं, इनको रखा जाता है। और मेनली ये धर्मार्थ जो है इसका पर्पज है, इस वजह से ये रखा जाता है। गौशाला की जो गाय हैं उनको, गौशाला का जो मेन उद्देश्य है, जो गाय अनप्रोडक्टिव हैं या कम प्रोडक्टिव हैं उनको प्रोडक्टिव बनाने का एक उद्देश्य होता है। तो यहाँ पर गौशाला नहीं आएगा, आंसर आएगा गौसदन। गौसदन में जो जानवर रखे जाते हैं उन जानवर से कोई प्रोडक्शन की आशा हम नहीं कर सकते। वहाँ पर घायल, बूढ़े, विकलांग और सेवा के या धर्म के परमार्थ के हिसाब से उनको जानवरों को रखा जाता है। <clears throat> तो यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन वाला, हाँ, ovulation in cow takes place during which stage of oestrus cycle? Means गाय में अंडोत्सर्ग मध्यकाल एस्ट्रस साइकिल की किस स्टेज में होता है? तो बड़ा फेमस क्वेश्चन है, मेटा एस्ट्रस के अंदर ये होता है। प्रोएस्ट्रस जो है इसमें एस्ट्रस के सिम्टम शुरू होते हैं। प्रोएस्ट्रस आपको पता है इसमें गाय माउंटिंग करती है, खुद करती है, और एस्ट्रस में माउंटिंग को स्वीकार करती है, और मेटा एस्ट्रस में इसमें ओव्यूलेशन होता है। डाइस्ट्रस सबसे लंबी फेज होती है। इनके कई प्रश्न हमने सोल्व कराए थे, बड़ा सिंपल सा मामला है। और इसमें अगला क्वेश्चन है बेट्सविले। बेट्सविले जो ये वाइट वाली जो ब्रीड है वो किसकी है? बेट्सविले विले वाइट है, ये आपको पता है टर्की की ब्रीड है, टर्की की ब्रीड है, और ये हमने नोट्स के रूप में डाला भी हुआ है और पीडीएफ बना करके, क्योंकि बेसिक क्वेश्चन है आपके सीजी में टर्की की ब्रीड्स हैं जिसमें से सबसे पहले गिनी चुनी ब्रीड्स हैं उसमें ये हमने डाला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए है, नाइन्थ क्वेश्चन है, अस्पताल में भर्ती पशुओं को इनमें से क्या-क्या नस में लगाने वाले तरल है? तो इसको हम इंग्लिश में कन्वर्ट करते हैं, intravenous fluids use in hospitalised animals. तो देखिए एनएस को हम लगाते हैं आईवी बिल्कुल, और डेक्सट्रोज नॉर्मल सेलाइन का मतलब हो गया डीएनएस, इसको भी हम लगाते हैं। रिंगर्स लैक्टेट का मतलब हो गया आरएल, इनको लगाते हैं, यानी सभी को लगाते हैं, ये सभी आईवी के रूप में काम में आने वाली चीज़ें हैं। इसके अलावा जैसे जानवरों में सीबी के अलावा सीएमबीजी है, और जो प्लाज्मा है वो भी लगाया जाता है, ब्लड भी लगाया जाता है। तो ये सब आईवी के रूप में मेडिसिन्स के अलावा लगाई जाने वाली चीज़ें हैं। नेक्स्ट है, पशुओं के आहार में मिलाए जाने वाला अनाज के उप उत्पाद को क्या कहते हैं? By product of cereals, main चीज यहाँ से पकड़ने की है अनाज। By product of cereals industry termed as, तो अनाज वाले जो उद्योग होता है उसमें बाई प्रोडक्ट के रूप में क्या बनता है? तो ऑप्शन में जो है इसको मैं इंग्लिश में लिखता हूँ, एक तो है ब्रान और एक है चुन्नी और एक है मोलासेस और नन। तो आपको दिख रहा होगा जो चापड़ या चौकर जिसको कहते हैं हम, वो ब्रान अनाजों से ही मिलता है। ये चुन्नी जो होती है ये दाल या दलहन, दलहनी बीजों को जब पीसने से जब दाल बनाते हैं तो जो छोटे-छोटे अंश रह जाते हैं उसको चुन्नी बोलते हैं। चुन्नी या चुर्री कई शब्द हैं लोकल लैंग्वेज में। तो ब्रान यहाँ पर आंसर आएगा। आपको पता है ब्रान में फास्फोरस की अधिकता होती है, ब्रान डिजीज का भी नाम सुना होगा, घोड़ों में हो जाती है, बिग हेड डिजीज भी कहते हैं उसको, मिलर्स डिजीज भी कहते हैं। देखो मिलर्स डिजीज भी कहते हैं क्योंकि आपको पता है मिलर्स, मिल्स, मिल्स पर क्या होता है, अनाजों की और दालों की और इनकी खाद्य पदार्थों की पिसाई होती है। तो मिलर्स डिजीज, इसीलिए ब्रांड डिजीज को मिलर्स डिजीज बोलते हैं। तो यहाँ पर ये आंसर हो गया इसका चौकर। या अगला है वायरोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशन के लिए, virus, virological examination the morbid animal should be collected in. मृत जो देखिए ये मॉर्बिड या मृत या रुग्ण जो सामग्री है, वैसे इंग्लिश में तो यहाँ पर मॉर्बिड लिखा हुआ है, तो उसको किसमें एकत्रित किया जाता है, कौन सा जो सॉल्यूशन है या कौन सा, अ, विलयन है उसमें उसको एकत्रित किया जाता है। तो देखिए एक तो पीबीएस है, <coughs> फास्फेट बफर सेलाइन एस, और एक है 50% फास्फेट बफर ग्लिसरॉल। तो ये इसमें तो लेते ही हैं, पीबीएस भी ठीक है और हैंक्स में भी दिया जाता है, यानी आंसर हो गया ऑल अबो। नेक्स्ट, इसमें ये पीबीएस है, इसका उपयोग आपको पता है, अ, जो ओव्यूलेस ओवा कलेक्ट करते हैं वहाँ पर भी किया जाता है, जो एम्ब्रियो ट्रांसफर टेक्निक है वहाँ पर भी इस फास्फेट बफर सेलाइन का उपयोग किया जाता है। तो दो जगह दिया जाता है ये। अगला प्रश्न है मांस में मेलाकाइट ग्रीन टेस्ट, बड़ा अच्छा प्रश्न है मेलाकाइट ग्रीन टेस्ट का उपयोग। तो मेलाकाइट ग्रीन टेस्ट है, आप हालाँकि जो मेलाकाइट ग्रीन है एक डाई है जो बैक्टीरिया को भी मारती है, तो यहाँ पर आरबीसी यानी ब्लीडिंग की दक्षता के लिए कि जो जानवर है उसको स्लॉटर करने के बाद उसकी प्रॉपर ब्लीडिंग हुई कि नहीं, यानी मीट के अंदर ब्लड की प्रेजेंस का पता मेलाकाइट ग्रीन डाई से होता है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ब्लीडिंग की दक्षता, और सामान्यतः यह है कई एग्जाम्स में पूछा गया है। अगला है त्वचा की निरंतरता का टूटना क्या कहलाता है? बड़ा सिंपल प्रश्न। तो इंग्लिश में हम इसको कन्वर्ट करते हैं break in continuity, break in continuity of skin known as. तो त्वचा की निरंतरता का टूटना, एक तो ये कह दो, या फिर अभी शेष रिकॉर्डिंग हम करेंगे।